एक लड़का और लड़की इंटरनेट पर चैटिंग कर रहे थे। लड़की, एक बात पूछूं? लड़का, ज़रूर पूछो। लड़की, हम लड़कियां ना होती तो तुम लड़के कहाँ जाते? लड़का, अल्लाह की कसम डायरेक्ट जन्नत में जाते। एक आदमी तलवार लिए मस्जिद में गया और आवाज़ लगाई, आप में कोई सच्चा मुसलमान है? एक बुज़ुर्ग बोले, मैं हूँ। आदमी उनको बाहर ले गया और उनके कदमों में बकरा ज़िबा किया। फिर मस्जिद में गया, तलवार से खून टपक रहा था। लोग घबरा गए। वो बोला, और कोई सच्चा मुसलमान है? किसी ने आवाज़ लगाई, मौलवी साहब हैं। मौलवी साहब गुस्से से बोले, बकवास कर रहा है कमीना, मैं तो ऐलान करवाने आया था कि परसों से केबल नहीं आ रही। एक लड़का लड़कियों को I love you बोलने की सबसे अच्छी जगह कौन सी है? दूसरा लड़का, दाता दरबार। पहला लड़का, वो क्यों? दूसरा लड़का, क्योंकि वहाँ लड़कियों ने चप्पल नहीं पहनी होती। कल मैं बस में बैठा था, पास खड़े आदमी ने कौमी तराना चलाया और मैं अदब से खड़ा हो गया। फिर वो मेरी सीट पर बैठ गया। शौहर बीवी से झगड़ते हुए, क्या तुम ये कहना चाहती हो कि मेरे रिश्तेदारों में तुम किसी को भी नहीं चाहती? बीवी, क्यों नहीं, मैं तुम्हारी सास को अपनी सास से भी ज़्यादा चाहती हूँ। खाविंद बैठे बैठे बीवी को गौर से देखकर सोच रहा था, अपनी ज़िंदगी की ये वाहिद इन्वेस्टमेंट है जो देखते ही देखते डबल हो गई है। सरदार, हमारा बीवी हमें छोड़कर चला गया। दोस्त, तुम उस पर जुल्म करता होगा। सरदार, ओ नहीं यार, कसम खुदा का, सगी बहन की तरह रखा हुआ था। एक औरत ने एक दिन अपने शौहर का मोबाइल चेक किया। लड़कियों के नाम कुछ इस तरह सेव किए हुए थे: आँखों का इलाज, बातों का इलाज, दिल का इलाज। बीवी ने नहायत गुस्से में अपना नंबर डायल किया तो स्क्रीन पर आया ला इलाज।
दो लड़कियां बस में सीट के लिए लड़ रही थीं। कंडक्टर, क्यों लड़ रही हो? जो उम्र में बड़ी है बैठ जाए। बस फिर क्या, दोनों पूरे रास्ते खड़ी रहीं। एक आदमी बस में सफ़र कर रहा था। अगली सीट पर एक औरत बार बार अपने बच्चे को कह रही थी, ये हलवा खा लो, नहीं तो पीछे वाले अंकल को दे दूंगी। जब उसने चौथी मर्तबा यही कहा तो आदमी बोला, बहन जी जल्दी फैसला कर लो, आपकी वजह से मैं पहले ही चार स्टॉप आगे आ चुका हूँ। एक मौलवी ने पठान से पूछा, गुस्ल के कितने फ़राइज़ हैं? पठान, तीन हैं। मौलवी, कौन कौन से? पठान, शैम्पू, साबुन और तौलिया। एक लड़की ने दूसरी लड़की के साथ तहैया किया कि जब तक मैं छब्बीस साल की नहीं हो जाऊंगी शादी नहीं करूंगी। दूसरी लड़की बोली, मैंने फ़ैसला कर लिया है, जब तक मेरी शादी नहीं होगी मैं पच्चीस साल की नहीं होंगी। एक फ़कीर घर के पास आवाज़ लगा रहा था, कोई बाबे को रोटी खिला दो। बाबा चावल भी खा लेता है, बाबा आइसक्रीम भी खा लेता है, बाबा बर्गर भी खा लेता है। घर से आवाज़ आई, बाबा जूतियाँ भी खा लेता है। बाबा, नहीं बेटा, सख्त ग़िज़ा मना है। जज, क्या सबूत है कि तुम गाड़ी तेज़ नहीं चला रहे थे? मुलजिम, जनाब मैं बेगम को लेने ससुराल जा रहा था। जज, केस ख़त्म करो, रिहा कर दो इस मासूम को। एक प्यारी सी लड़की स्कूल जा रही थी। पप्पू उसका पीछा कर रहा था। लड़की, मेरा पीछा ना करो, तुम्हारे पीछे मेरी अम्मी आ रही हैं। पप्पू, कोई बात नहीं, हम ख़ानदानी आशिक हैं, तुम्हारी अम्मी के पीछे मेरे अब्बू आ रहे हैं। मैंने एक दिन दिल से पूछा, वादों और यादों में क्या फ़र्क है?
दिल ने जवाब दिया, बेटा मेरा काम बस ब्लड सप्लाई करना है, ये बेगैरतियाँ तुम लोगों ने ईजाद की हैं। बाप, क्यों रो रहे हो? मुझे दोस्त समझकर बता दो। बेटा, कुछ नहीं यार, सब्ज़ी के पैसों से मैंने अपनी वाली को मोबाइल बैलेंस लोड करवा दिया तो तेरी वाली ने बहुत मारा। टीचर क्लास रूम में, हमारी क्लास में प्रिंसिपल आने वाले हैं, वो जो भी सवाल पूछें उसका फर फर जवाब देना, मेरी इज़्ज़त का मामला है। थोड़ी देर बाद प्रिंसिपल साहब तशरीफ़ लाए। उन्होंने आते ही पप्पू को खड़ा करके सवाल किया, बताओ अकबर बादशाह कहाँ पैदा हुआ? पप्पू, फर फर फर। दुनिया जहाँ के जोड़े रात को सोने से पहले एक दूसरे को खूबसूरत और मोहब्बत भरे अल्फाज में दुआ देते हैं, जबकि पाकिस्तानी जोड़े रात को सोने से पहले पूछते हैं कि बड़े गेट को ताला लगाया था। आदमी, पिछले दस महीने से मेरी बीवी वज़न कम करने के लिए घोड़ा सवारी कर रही है। दोस्त, कोई नतीजा निकला? आदमी, हाँ यार, घोड़े का वज़न दस किलो कम हो गया। दादा, एक ज़माना था जब मेरी जेब में सिर्फ दस रुपये होते थे और मैं स्टोर से घी, दूध, दालें सब कुछ ले आता था। पोता, अब ये हरकतें नहीं चलती दादाजी, अब वहाँ कैमरे लगे हुए हैं।
Please subscribe our channel.